लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए T V one India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए। नवी मुंबई में कोरोना खात्मे की ओर है, लेकिन Lockdown की पाबंदियां हटने का नाम नहीं ले रही हैं। Nerul के दुकानदारों ने व्यापारी नेता धरमशीभाई पटेल के नेतृत्व में आज इसके खिलाफ आवाज बुलंद की। उन्होंने कहा कि मई महीने में जहां दुकान और प्रतिष्ठान सामान्य तौर पर खुलने लगे थे, वहीं अब नवी मुंबई महानगर पालिका ने उस पर समय की पाबंदी लगाकर कामगारों और दुकानदारों के सामने रोटी और रोजगार का संकट पैदा कर दिया है। दुकानदारों की मांग है कि Lockdown के प्रतिबंध हटाए जाएं या तो दुकानों को चार की बजाय शाम सात बजे तक खुली रखने की परमिशन दी जाए ताकि रोजगार और परिवार दोनों चल सके। देखिए रिपोर्ट।
ह्या जो कोरोना आहे, हे लोक मंत्री लोक कुठे अधिवेशन करतात, ओपनिंग करतात, ह्या लोकांना कुठे मिटिंग करतात, ह्या लोकांना काहीही नाही कोरोना. कोरोना आहे कुठे? रिटेल दुकानवाल्याला.
हम लोग को खाली सैटरडे संडे छुट्टी मिलता है, बाकी दिन भी चार बजे बंद होता है। कितना तकलीफ होता है। अमेज़न वाला सब चीज़ दे रहा है तो दुकान वाला क्यों नहीं बेच सकता?
तर आम्ही लोकांनी करायचं काय नेमकं? म्हणजे सरकारने कमीत कमी आत्महत्येची तर परमिशन द्यावं आम्हाला की बाबा तुम्ही बिंदास आत्महत्या करून टाका, आम्ही काही शं-, शंभर टक्के तुमच्या फॅमिलीची, मुलांची, सगळ्याची जिम्मेदारी घेतो. असं जर काय आश्वासन गव्हर्नमेंट देत असेल तर आम्ही लोक सगळे व्यापारी मिळून आत्महत्या करायला तयार आहे.
कोरोना की दूसरी लहर खत्म होने को है और तीसरी लहर के आने की आशंका है। ऐसे में नवी मुंबई मनपा प्रशासन लगातार नए निर्देश और पाबंदियां लगा रहा है ताकि कोरोना न फैलने पाए। लेकिन इन पाबंदियों के कारण सामान्य दुकानदारों और कामगारों के सामने रोजी रोटी का संकट पैदा हो गया है। Nerul के तमाम दुकानदारों ने आज इन्हीं पाबंदियों पर सवाल उठाते हुए दुकानों को शाम सात बजे तक खोलने की परमिशन देने की मांग की। Nerul मर्चेंट एसोसिएशन के पदाधिकारी धरमशीभाई पटेल और दूसरे दुकानदारों ने कहा कि दुकान हो या प्रतिष्ठान, अक्सर शाम को ही काम धंधा होता है। ऐसे में सामान्य दिनों में चार बजे तक और शनिवार रविवार की पूरी पाबंदी से रोजगार ध्वस्त हो रहे हैं। साथ ही कामगारों का पगार और दुकानों का भाड़ा चुकाना भी बड़ी मुसीबत है। ऐसे में उन्होंने मनपा आयुक्त से ऐसी पाबंदियों को हटाने और नियमित दुकान खोलने की परमिशन देने की मांग की है।
सरकार ने जो ऑर्डर दिया है महानगर पालिका को, आयुक्त के आयुक्त के ऊपर छोड़ दिया है, जो आयुक्त डिसीजन लेता है उसके ऊपर ये सब नई मुंबई चलता है। हमारा सम्मानीय आयुक्त अभिजीत बांगर साहब, उनको रिक्वेस्ट करता है कि जो टाइम दिया है सुबह सात बजे से लेकर चार बजे तक, तो हमारा एक रिक्वेस्ट है कि भाई कम से कम आठ बजे तक होना चाहिए। दूसरा, सैटरडे संडे मेन बिजनेस का एक सात दिन का जो धंधा होता है वो सैटरडे संडे ही होता है। ये लोग ने क्या किया, सैटरडे संडे बंद किया है। तो हमारा कहना ये है कि भाई सैटरडे संडे खुला करना चाहिए। तो इसके लिए हमारी इतनी रिक्वेस्ट है आयुक्त साहब को, हम जाएंगे, मिलेंगे, निवेदन देंगे, उनको रिक्वेस्ट करेंगे कि साहब थोड़ा सा आप अभी थोड़ा सा आ, केस भी कम हो रहा है नवी मुंबई के अंदर, हम लोग देख रहे हैं, तो इस हिसाब से थोड़ा सा टाइमिंग का अगर दो घंटा बढ़ा देवे तो वेल एंड गुड।
बताना जरूरी है कि नवी मुंबई में सोमवार से शुक्रवार तक चार बजे तक दुकानों को खोलने की अनुमति है, जबकि शनिवार और रविवार को पूरा दिन Lockdown का प्रतिबंध रहता है। नियमों के उल्लंघन पर पाँच हजार की पेनाल्टी लगती है। दुकानदार इसे Lockdown की आर्थिक तंगी में रोजगार खत्म करने की तानाशाही मान रहे हैं और मांग कर रहे हैं कि या तो Lockdown को पूरा खत्म कर दिया जाए या हफ्ते के पूरे दिनों तक एक जैसे प्रतिबंध लगाया जाए। उन्होंने सवाल उठाया कि यह कैसा कोरोना है जो चार बजे के बाद फैलता है। दुकानदारों को विश्वास है कि आयुक्त इस पर सकारात्मक निर्णय जरूर लेंगे।
प्रॉब्लेम तर सगळाच आहे. गव्हर्नमेंट झोपलेलं आहे, महानगरपालिका आहे ना, इकडे फक्त आम्हा दुकान लोकांनाच फाईन मारते. बाकी भाजी मार्केटमध्ये येतात त्यांना मास्क लावत नाही, बारा तास त्या लोकांचे चालूच असतं. आम्हा लोकांना फक्त आम्ही जो रिटेल शॉप आहे त्यांनाच त्रास आहे. त्या त्रासमधून आम्हाला सुटण्यासाठी कमीत कमी नाही म्हणलं ते आठ वाजेपर्यंत दुकान चालू ठेवलं पाहिजे. सॅटर्डे संडे जे या लोकांनी बंद ठेवलेलं आहे, जे कंपल्सरी बंद ठेवतात ते चालू ठेवलं पाहिजे कमीत कमी त्या दिवशी सहा सात वाजेपर्यंत. कारण आम पब्लिकला जे सर्वंट आहेत, जे बेसिक सर्वंट समजा कंपनीवाले सर्वंट आहेत, एनी सर्वंट, त्या लोकांना सॅटर्डे संडेला सुट्टी आहे. त्यासाठी ते लोक जे परचेसला येतात ते लोक सॅटर्डे संडेला येत नाहीत. त्यामुळे आम्हाला जो आमचा बेसिक बिझनेस आहे तोही होत नाही. बरं, लोन आहे, शॉप ऑनर जे आहेत, आमचे जे रेंटचं शॉप आहे, ऑनर आहे, ते लोक काय भाडं सोडत नाही, रेंट सोडत नाही. उलटं त्या लोकांना टाईम टू टाईम पाहिजेच आहे. जे आम लोकांचे घराचे हप्ते आहेत, मुलांच्या शिक्षणाचा खर्च आहे, तो सगळा खर्च याच्यातून निघत नाही. बरं, आता ऑलरेडी आम्ही लोक कर्ज बाजारामध्ये चाललेलो आहे.
ये जो अभी कानून नया आया है गवर्नमेंट का, मंडे टू फ्राइडे नौ से चार दुकानें खुल रही हैं। तो हम गवर्नमेंट को एक ही आग्रह करना चाहते हैं कि जो मंडे टू फ्राइडे है उसको कंटिन्यू किया जाए, सैटरडे संडे भी हमको दिया जाए, क्योंकि सैटरडे संडे महीने में आठ आते हैं तो आठ दिन अपना वो कम होता है, फिर ऊपर से छः घंटा दुकान ही खुल रही है तो छः घंटा ये कम होता है। मतलब हम लोग कैलकुलेशन करेंगे तो टोटल ग्यारह दिन ही दुकान खुल रहा है मंथली। तो रेंट वाला रेंट पूरा ले रहा है, जो सैलरी मैन है, लड़के लोग काम कर रहे हैं वही पूरा पगार मांग रहे हैं, प्रॉपर्टी टैक्स पूरा भरना है।
तो उसमें कुछ सोल्यूशन निकल नहीं रहा है। मतलब व्यापारी एकदम टूट चुका है, एकदम मतलब कुछ उसको बच नहीं पा रहा है और खाली गुजारा भी नहीं हो रहा। अभी पहले गुजारा हो रहा था पर अभी गुजारे जैसा भी व्यापारी नहीं रहा है अब बिल्कुल। मतलब उसको अभी उसकी एक ही आग्रह है कि टाइमिंग भले नौ से चार ही रखो, पर सैटरडे संडे हमको खोल के दो, कंटिन्यू रखो। जैसे सब किराने वाले चालू हैं, मेडिकल या डी मार्ट वगैरह चालू है, सैटरडे संडे वो भी कंटिन्यू है। तो हम कानून पूरा उनका रूल फॉलो करेंगे और हम दुकान में सैनिटाइजर, सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क हर चीज़ का वापर अच्छे से करेंगे। बस गवर्नमेंट से एक ही आग्रह है कि सैटरडे संडे भी कंटिन्यू रखें और हम व्यापारियों का साथ दें। हम कंटिन्यू दो साल से सरकार का साथ दे रहे हैं, वो भी हमारा थोड़ा ध्यान रखें और हमारा साथ दें।
हाल फिलहाल जो अभी सरकार ने खाली व्यापारी को ही टारगेट करके रखा है, वो खाली फोकट खाली व्यापारी खाली टारगेट होता है उसमें। न तो व्यापारी अब अपना गवर्नमेंट का सर्वेंट कोई परेशान है, ना ऑफिस वाला कोई परेशान है, खाली है तो ओनली फॉर व्यापारी है। व्यापारी इसके लिए है कि हर टाइम व्यापारी के ऊपर ही आके सरकार गिरती है। ऊपर से ये टाइमिंग ऐसा दिया हुआ चार बजे का। चार बजे में क्या होता है, सुबह पब्लिक उठ के सीधा दुकान पे नहीं आती है, तो मुश्किल से बारह बजे की दुकान में गिराक चालू होता है। तो चार बजे तक ठीक है, चार घंटा व्यापारी को मिलता है और उसमें वापिस हफ्ते का पाँच दिन मिलता है, दो दिन वापस बंद आ जाता है। तो पूरा महीने में कैलकुलेशन पकड़े जाए तो ग्यारह दिन ही दुकान चालू रहती है। तो उसमें व्यापारियों का भाड़ा है, दुकान का भाड़ा है, आदमी लोग का है, अपना जो भी प्रॉपर्टी टैक्स है, वो दुकानदार अभी तक सहमत नहीं कर पा रहा है उसमें।
सरकारने भूमिका घेतलेली योग्य आहे. करोना आहे, आपण सर्व गोष्टी ॲग्री करतो, पण जे सरकार आता सकाळी सहा सहा पाच पाच वाजेपर्यंत जे बार चालू असतात, ऑफिशियल अनऑफिशियल सोडून, त्यांना काही तुम्ही त्यांना प्र वेगळं कन्सल्ट करतात आणि इतर सामान्य आमच्यासारखे दुकानदार जे आहेत, आम्ही इथं भाडं वीस वीस तीस तीस हजार देतो, मुलांना पगार देतो, आमचा इतर जो खर्च आहे टॅक्स कन्सल्टंट वगैरे ॲज it is आम्ही सर्व भरून पण आम्हाला इथं पॅनल्टी लागते. माझं एक मत असं आहे की चार वाजेपर्यंत तुम्ही बोलतात ना, बारा वाजता जर दुकानामध्ये जर कस्टमर आला आणि सॅटर्डे संडे मेन धंद्याचा टाईम असतो, दिवस असतात, सॅटर्डे संडे विकेंड असते, लोकांना सुट्ट्या असतात, वेळ असतो, त्यावेळी जर तुम्ही जर असे हे निर्णय घेताय सॅटर्डे संडे जर बंद ठेवायचे तर आमच्यासारख्या सामान्य माणसांनी आणि ग्राहकांनी व्यापाऱ्यांनी करायचं काय?
ये शॉप्स है जो सैटरडे संडे बंद रहते हैं और मंडे से लेके फ्राइडे का भी टाइमिंग का इशू है। यहाँ पे जितने भी ये सब सैलरीड क्लास पब्लिक है जो शाम को ही निकलते हैं शॉपिंग के लिए, तो बिजनेस जो मेजर बिजनेस है वो शाम को ही होता है, जो अभी पूरा बंद है। और हम लोग को कैसे लाइबिलिटीज़ भी काफ़ी है, लोन्स है, घर का खर्चा है, भाड़ा है हमारा, सब कुछ जो अभी कोई कम नहीं कर रहा है, कुछ नहीं है, ना बैंक कम कर रही है ना कुछ है। हम लोग का day day by day हम लोग का खर्चा बढ़ते ही जा रहा है, बढ़ते ही जा रहा है, कम कुछ नहीं हो रहा है। और ना ही गवर्नमेंट कम को कुछ कर रहा है, ना कोई हेल्प कर रहा है। स्टाफ का सैलरी हो गया, ये हो गया, स्टाफ नहीं रखेंगे तो भी हम लोग को प्रॉब्लम है, स्टाफ को रखना ही पड़ेगा। उसका भी अगर अभी हमारे ऊपर ही चलता है तो फिर क्या करें।
मांग हम लोग का नॉर्मली सब चालू हो जाना चाहिए, रेगुलर जो टाइमिंग है। ऐसे भी नहीं हम लोग बोलेगा फुल टाइम करो, आठ बजे तक या सात बजे तक भी करो। और सैटरडे संडे मेन पब्लिक को टाइम मिलता है शॉपिंग के लिए, तो सैटरडे संडे को भी आप सात या आठ बजे तक चालू करो। ऐसे नहीं है कोरोना खाली दुकान वाले ही फैला रहे हैं, बाकी आप दूसरा भी मार्केट देखेंगे, भाजी मार्केट देखेंगे, ये देखेंगे, ये फुल टाइम चालू रहता है, दस दस बजे तक चालू रहता है। और इनका मास्क वास्क इन लोग कुछ पहनते भी नहीं है, कुछ भी नहीं है इन लोग का भी।
Bureau report, T V one India.